बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। जल्दी से आ जाएँ जी, बड़ी कमाल की रेसिपी है, बच्चों की फ़ेवरेट है, इनफैक्ट मेरी खुद की पर्सनल फ़ेवरेट है। आपने चिकन थाई के पीसेस को कट कर लेना है। इसके लिए हमें चाहिए one teaspoon garlic powder, one teaspoon इसमें हमने नमक डाल देना है, ऊपर नीचे भी कर सकते हैं आप लोग हस्ब ज़ायका। वन टीस्पून इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डालनी है, वन टीस्पून आपने इसमें काली मिर्च डालनी है, वन टीस्पून आपने इसमें पेपरिका पाउडर डालना है और आपने एक अंडा इसमें डाल देना है। और आपने इसको अच्छे से मिक्स करके ना इसको मैरिनेट होने के लिए कम से कम आपने बीस मिनट के लिए रख देना है। अगर आप इसको इंस्टेंट भी उसी वक्त बनाना चाहते हैं तो ये ऐसी रेसिपी है जो कि इंस्टेंट भी बन सकती है और ये फ्लेवरफुल लगती है, लेकिन अगर आप मैरिनेट करके रखेंगे ट्वेंटी मिनट्स के लिए तो काफ़ी अच्छा है क्योंकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। अब जी मैंने इसको मिक्स कर लिया है, ट्वेंटी मिनट्स हो चुके हैं। अब मैं इसके ऊपर कोटिंग कर लूँगी। आपने सिर्फ इसके अंदर कॉर्नफ्लोर ऐड करना है, चार से पाँच टेबल स्पून आपने इसके अंदर कॉर्नफ्लोर ऐड करना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये जो इसकी कोटिंग है, जो लिक्विडी फॉर्म है, वो स्टिकी हो जाए और आपकी जो चिकन की जो बोटियाँ हैं उसके साथ जो मसाला है वो अच्छे से लग जाए, मिक्स हो जाए। आप इसे शाम में बनाएं चाय के साथ, बहुत मज़ा आएगा। आप इसको बच्चों के लंच बॉक्स में दें, अगर कोई गेस्ट आ जाए फ़ौरन आपको कुछ बनाना पड़े तो आप ये दस मिनट के अंदर बना सकते हैं। क्विक इंस्टेंट सी रेसिपी है, बहुत सिंपल है, सिंपल मसाले हैं और फ्लेवरफुल भी बहुत है। अब जी कम्प्लीटली जो है वो कोटिंग हो चुकी है। अब हमने दूसरी जगह पे ऑयल ले लेना है। अब जी मैंने ऑयल ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया था। आपने इसको बहुत ज़्यादा गर्म नहीं कर देना, उससे ये होगा कि जब आप इसमें चिकन के चंक्स डालेंगे तो इसका जो क्रिस्प है वो जल्दी डार्क ब्राउन हो जाएगा और वो ज़्यादा सख्त हो जाएगा, क्रिस्पी नहीं रहेगा और आपकी जो बोटी है अंदर से वो भी ड्राई हो जाएगी। दो से तीन मिनट आपने इसको पका के इसकी जो फ्लेम है वो हाई कर देनी है और उसको तीन मिनट मज़ीद पकाना है और आपने इसको फिर निकाल लेना है। शुरू के दो से तीन मिनट आपने इसमें बिल्कुल चम्मच नहीं चलाना। जब तीन मिनट हो जाए तो आपने फ्लेम हाई कर देनी है और फिर उसको मिक्स कर लेना है अच्छे से। और जब आप देखें कि जिसका अच्छा सा लाइट ब्राउन कलर आ गया है खूबसूरत सा, तो आपने इसको डिश आउट कर लेना है और इसको किसी भी डिप के साथ, सॉस के साथ, केचप के साथ एंजॉय करें। आपने मेरी ये वीडियो को ज़रूर लाइक करना है, इस पर कमेंट करना है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करना है। तो जी जो जो ये वीडियो देख रहा है और जिन्होंने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह ताला हम सब के दस्तरखान में बरकत डालें, हम सबको अपनी अमान में रखें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।